इस वीडियो में हम लोग टैली प्राइम का जो रिलीज 3.0 है, 3.0 जो है, उस पर हम लोग डिटेल में देखने वाले हैं कि इसमें क्या-क्या चेंजेज आए हुए हैं। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है ये, बहुत ही मतलब आने ये जो फीचर अभी सबके लिए अवेलेबल नहीं हुआ है टैली रिलीज जो है 3.0, लेकिन बहुत ही जल्द ये लॉन्च कर दिया जाएगा। ये ट्रायल बेसिस पे है। तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि जो पुराना 2.0 या 2.1 जो अपडेट है, पुराना जो टैली प्राइम है और ये रिलीज 3.0 है, इसमें क्या डिफरेंस है, कहाँ कहाँ क्या क्या चेंजेस आए हुए हैं। तो देखिए, जहाँ तक हमको पता चला, जहाँ तक हम देख पा रहे हैं, यहाँ पे हमको एक, एक बहुत ही बेहतरीन फीचर दिया गया मल्टी जीएसटी मॉड्यूल का। उसके बाद यहाँ पे आपको लेजर क्रिएशन का, जीएसटी रिपोर्ट्स का, to be to A reconciliation का, मतलब बहुत सारा जो बेहतरीन, बहुत ही बेस्ट फीचर जो है वो यहाँ पे लाया गया है TallyPrime Release 3.0 में। तो चलिए हम लोग देखते हैं यहाँ से, अ, डाइ-, अ, मतलब डाइवर्सिफाई करते हैं कि कहाँ पे क्या क्या चेंजेज आया हुआ है। तो एक तरफ मैं यहाँ पे टैली प्राइम जो नॉर्मल आपका 2.0 है या 2.1 जो भी है वो, वो, वो ओपन किया हूँ, और नेक्स्ट जो है वो 3.0 है। तो यहाँ पे हम लोग अब देखते हैं कि क्या क्या चेंजेज है, कैसे काम करेगा। तो सबसे पहले हम लोग जीएसटी को ही लेके चलते हैं। जैसे आप यहाँ पे जाइएगा तो डीओजी करिएगा तो देखिए आपके सामने क्या है, वन है, टू है, GSTR one, two, three B, e invoice, e way bill. लेकिन अब जब 3.0 में जाइएगा, डीओजी करिएगा तो यहाँ पे देखिए कितना सारा चीज़ है। ट्रैक जीएसटी रिटर्न एक्टिविटीज, यहाँ से आप रिटर्न के एक्टिविटीज रख सकते हैं। जीएसटीआर 1 यहाँ पे है और थ्री बी है, एनुअल कंप्यूटेशन आ गया। उसके बाद देखिए रिकंसिलेशन आर वन का भी रिकंसाइल कर सकते हैं, टू ए रिकंसिलेशन कर सकते हैं, चालान रिकंसिलेशन कर सकते हैं। ये इस तरह से इसको जो है ये चेंज किया गया है। अब जैसे देखिए ट्रैक जीएसटी रिटर्न्स में क्या है, यहाँ पे जैसे आप जाइएगा तो यहाँ पे आपको बताएगा कि कौन सा मंथ का जो ये है करेक्शंस नीडेड है, पेंडिंग एक्सपोर्ट है, मतलब एक्सपोर्ट नहीं किए हैं, एक्सेप्शंस है, पेंडिंग टू बी साइन, मतलब उसको ये, तो आपको यहाँ पे हर एक मंथ का जो है ट्रैकिंग बताएगा कि क्या क्या काम हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका जीएसटीआर 1 का, जब आप टेबल ओपन करिएगा 3.0 में तो यहाँ पे देखिए एक अलग टाइप का व्यू बनेगा आपके सामने, एक अलग व्यू है, देख रहे हैं। आ, आपको पहले का जो रहता था, पहले यहाँ पे अमेंडमेंट ये सारा, अब देखिए सब एक जगह पे कंसोलिडेट कर दिया। जिस तरह से टेबल वहाँ पे है उसी तरह से यहाँ पे सारा का सारा एक तरीके का कर दिया। जैसे अगर आप यहाँ पे जाते हैं जीएसटीआर 1 में तो देखिए किस तरीके का है। यहाँ पुराना जो है देखिए इस तरह का लॉग बनाता था इस तरह, लेकिन अब जो है देखिए किस तरह का बन रहा है। अगर आप यहाँ पे F5 करिएगा तो यहाँ पे आपको नेचर व्यू दिखेगा, ठीक है। यहाँ पे टोटल देखिए यहाँ पे नेचर व्यूज दिख रहा है जो कि आपका इस तरीके से है। तो ये जो रिलीज 3.0 है इसमें जीएसटी वाला जो कंपोनेंट है, जीएसटी वाला पार्ट में बहुत ही मतलब ड्रास्टिक चेंज किया गया है। और यहाँ पे आपको और देखने को मिलेगा, यहाँ पे क्या है नेक्स्ट, आप जैसे आप 2 में जाइएगा तो यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, यहाँ पे जीएसटीआर 2A दिख रहा है। पहले क्या दिखता था, 2 दिखता था, अब क्या है 2A बता रहा है। उसके बाद क्या है, जीएसटीआर 1 रिकंसिलेशन का यहाँ पे कोई ये नहीं था, कोई टैब नहीं था। यहाँ पे जीएसटीआर 1 का रिकंसिलेशन देखिए, जीएसटीआर 1 का रिकंसिलेशन बेसिकली क्या है, यहाँ पे आपको ये पता चलता है। मान लीजिए आप अप्रैल, मई, जून, जुलाई तक रिटर्न फाइल कर दिए हैं और आपका पोर्टल पे डेटा जा चुका है। अब बुक्स में क्या है कि पीछे जो अप्रैल, मई, जून में कुछ इनवॉइसेस डिलीट हो गया या कोई एक्स्ट्रा इनवॉइस इंसर्ट हो गया, तो उसको कैसे रिकंसाइल करें कि मेरा जो सेल्स इनवॉइस बुक्स में है वही पोर्टल पे भी होना चाहिए या जो पोर्टल पे वही बुक्स में भी होना चाहिए। तो इस तरीके का जो डिफरेंसेस है उसको रिकंसाइल करने के लिए आउटवर्ड सप्लाई से रिलेटेड GSTR 1 का रिकंसिलेशन लाया गया है। तो यहाँ पे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाता है। यहाँ से आप रिकंसिलेशन कर सकते हैं, यहाँ से आप देख सकते हैं पूरा का पूरा पूरा <clears throat> जो भी पीरियड का है आप यहाँ पे रिकंसाइल कर सकते हैं, अनसर्टेन ट्रांजेक्शन जो भी है। नेक्स्ट और क्या क्या चेंजेज है, अब लेट सपोज अगर अब देखते हैं हम लोग मास्टर क्रिएशन में, अगर आप यहाँ पे किसी भी चीज़ को जैसे ओल्ड में जाइएगा तो यहाँ पे आप क्रिएट करते कोई भी लेजर में जाते हैं, जैसे सपोज हम ऑल्टर करके देखते हैं, जैसे अगर मान लीजिए कोई भी लेजर हम ऑल्टर करते हैं तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे जीएसटी इस तरह से दिख रहा है। आप जीएसटी में जाइएगा, यहाँ पे यस करिएगा तो आपको अंदर जाके सारा चीज़ करना होगा, लेकिन यहाँ पे वैसा नहीं है। आप ऑल्टर करिएगा, लेजर में जाइएगा, जैसे जाइएगा देखिए आपको ऊपर में ही सारा चीज़ मिल गया। देखिए यहाँ पे GST applicability yes, specified detail, ये, ये, ये जो तीन चीज़ है ना ये बहुत ही बेहतरीन दिया गया है। एचएसएन डिटेल जो है क्या बोलता है कि आपको अगर वॉचर लेवल पे या तो फिर आइटम लेवल पे, मतलब मास्टर्स के लेवल पे अगर डिफाइन करना है तो स्पेसिफाइड डिटेल्स here, या फिर आपको करना है कि नहीं भैया ये जो मास्टर है, ये जो मास्टर हम क्रिएट कर रहे हैं चाहे आइटम हो लेजर हो, ये ग्रुप लेवल पे या फिर कहीं और से उठा ले जो कंपनी पे डिफाइन है, तो आप यहाँ पे ये सेलेक्ट करके आगे बढ़ सकते हैं, इफेक्टिव डेट डाल सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, यूज रजिस्ट्रेशन क्लासिफिकेशन जो है और भी अगर है तो उसको यूज कर लीजिए, तो स्पेसिफाई here करके आप यहाँ पे सारा रेट्स वगैरह सारा चीज़ यहाँ पे आप डाल सकते हैं। तो इस तरह से लेजर क्रिएशन में भी, आइटम क्रिएशन में भी जो जीएसटी का एप्लीकेबिलिटी था वो चीज़ को चेंज किया है। और क्या चेंज किया है, और आपको एक और बेहतरीन फीचर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको। और यहाँ पे क्या देखने, सपोज करिए क्या है, आप DAS में जाते हैं, सेल्स में जाते हैं और आपको देखना क्या है कि कोई एक पार्टी का कि हम एक मंथ में यहाँ पे जैसे मान लीजिए दिलीप कुमार रे है, इनका हम देखना चाहते हैं कि कितना टोटल एक महीना में हम बिल किए हैं। तो अब सिंपल सा पहले फिल्टर लगाना होता था, अब क्या है, अब डायरेक्ट फाइंड करिए, कंट्रोल एफ प्रेस करिए और यहाँ पे डायरेक्ट नाम टाइप करिए और उनका सारा का सारा जो बिल है उस मंथ का वो आ जाएगा यहाँ पे। तो फिल्टर का बेहतरीन जो एक बेस्ट फीचर जो है वो ये लाया है 3.0 में। पहले बहुत सारा ऑल्ट एफ ट्वेल्व करते थे, रेंज सेलेक्ट करते थे, करेक्शन रेंज सेलेक्ट करते थे, फिर लेजर, फिर उसमें क्या चेंज करना, फिर उसमें क्या सर, इस तरीके का। अब जो है उससे रिलेटेड जो भी चीज़ होगा वो सारा का सारा फिल्टर वाला जो है वो मस्त फीचर है। वो आप आइटम भी वेरीफाई करने में, जैसे एक आइटम को सर्च करने में आप वहाँ पे यूज कर सकते हैं।
तो रिलीज़ जो 3.0 है बहुत ही जल्द लॉन्च कर दिया जाएगा। और यहाँ पे जो ये फीचर है और भी हम लोग अगर देखें तो और क्या-क्या फीचर्स यहाँ पे ऐड किया गया है। एक तो मल्टी जीएसटीएन का ऐड किया गया है। इसमें आपका अगर मान लीजिए बहुत सारे जीएसटी नंबर है, एक ही कंपनी का 2-3 जीएसटी नंबर है, तो सबका जो सेल बिल है, सबका जो जीएसटी आर वन हो वो तो अलग-अलग जाएगा। तो उसके लिए यहाँ पे टैली में पहले कोई व्यवस्था नहीं था, कोई सुविधा नहीं था कि अलग-अलग हो, तो उसके लिए एक डिटेल वीडियो मैं आगे बनाऊंगा। यहाँ पे हम बस ब्रीफ में इंट्रोड्यूस कर देना कि 3.0 को मतलब जो लाया गया है इसमें बहुत ही मतलब अच्छा-अच्छा फीचर्स यहाँ पे ऐड किया गया है। तो उम्मीद करते हैं आपको 3.0 का रिलीज जो है वो समझ में आया होगा। Thank you ji.